तो संसत के इतिहास में कल का दिन इससे पहले कभी नहीं आया होगा पिछले दस साल में संसत में नेता प्रतिपक्ष की खामूश आवाज पूरे सदन में गूच रही थी राहूल गांधी बेबाक और पूरी विपक्ष की ताकत समेटे हुए सत्ता पक्ष से संसत के भीतर पर पलटवार करने के लिए बारी बारी से खड़ा आना होना पड़ा यहां तक कि खुद लोगसवार स्पीकर को भी नेता प्रतिपक्ष राहूल गांधी को बार बार टोकना पड़ा बार टोकने अको तो हिंसा इंसा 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 नफरत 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 अब्रत करोणों पर गर्म से एंसा की बात करते हैं विपश के नेता को गंभीर चासे लेना चाहिए संसर्द में जभेंकर रण हुआ नील कंठ से लेकर नेता प्रतिपक्ष राहूल गांधी सत्ता पक्ष पर दूसरे धर्मों के भगवानों की तस्कीरे दिखाते हुए फुल पॉम में थे तो प्रदान मंत्री मोधी भी खास मुस्पुराहत के साथ अपने भाव वेक्ट करते दिखे राहूल गांधी के शब्द भेदी बाणों की काट के लिए स्वेम विमंत्य अमिच शाह रच्छा मंत्री राचनाफ सिंख तक को मोचा सभलना पड़ा इन पुत्व से लेकर अग्मीवीर अग्मीवीर से लेकर ऐउध्या तक के मुद्दों पर तीखी बहस सदन की दिवारे भी मनों नहीं रही हो जो लोग अपने आपको हिंदु कहते हैं वो 24 गंटा हिंसा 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 नफ्रक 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 इस बीच कई बार ऐसा हुआ जब अमित शाह को राहूल गांधी के एक एक बार का करारा जवाब देनी के लिए खुद मैदान में आना पड़ा दिल्ली में दीन रहाडे हजारों सीख बाईयों का कटल्याम उनके सासर में हुआ कि स्री राहूल गांधी नेता प्रतिपक्स पहला भासन होने के बावजूद माभी मागनी चाहिए ना के वल सदन उने देश की माभी मागनी चाहिए हिंदुत्व पर संग्राम छिडा तो बाद अगनी वीर तक भीजा पहुँची अगनी वीर को जवान नहीं कहा जा सकता अगनी वीर यूज एंड थो मजदूर है बात अयोध्य की आई तो राहूल गांधी यहाँ भी नरम पड़ते नहीं दिखे अखिर राहूल के बाद प्येम मोदी को भी उन पर कटाक्ष करना पड़ा क्या मैं अयोध्या से लड़ जाओ और सर्वेयर्ज ने कहा अयोध्या में बत लड़ जाना अयोध्या की जंता हरा देगी और इसलिए प्रधान मंत्री वारा नसी गए और वहाँ भच के निकले लोगतंत्र ने और सम्विधान ने मुझे सिखाया है कि मुझे विपश के नेता को गंभीरता से लेना चाहिए फिर भी जुबानी जंग और तिकी हो गई जो आपने डर खलाया उसके बारे में यात्रा में बहुत कुछ सुनने को मिला बात कैमरे और माइक पर आगे तो खुद इस पीकर भी राहुल गानी को इस पश्ट करते दिखे इस माइक का कंट्रोलर किसके हाथ ले है अपनी बेठे आप बोलने के लिखड़े आपका माइक कभी बन नी हुआ कभी बन नी हुआ राहुल ने भाशन की समाप्ति की तो अमिच शाह ने तुरंत मोर्चा समाला नेता प्रतिपक्स को अपने भाशन में तथ्य पगर की और सत्य नहोए असी जो बाते रखी गई है इसका सत्यापन करने के लिए आपका निर्देश मिले और हमें संदक्षन में अब सब को इंतलजार ये मोदी के भाशन का है ब्योर रिपोस जी मीडिया